Hello friends कैसे हैं आप सब लोग, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं HyperOS की गैलरी के अपडेट के बारे में यहाँ पे जो HyperOS की गैलरी का अपडेट निकल काया है, जो कि आप चेक करोगे, आपको यहाँ पे कुछ ऐसी लुकिंग में गैलरी देखने को मिल जाती है और यहाँ पे आप देखोगे, आपको यहाँ पे 3.0 पे क्लिक करने पे एक न्यू फीचर भी देखने को मिल जाएगा, जो कि आपको कुछ ऐसा देखने को मिलता है सो डेटेल में आगे चलके बात करते हैं कि क्या इस फीचर का यूज है और क्या कुछ आपको नया देखने को मिलता है और कैसे आपको अपडेट करना है सो वीडियो काफी इंट्रेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजेगा अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगते है वीडियो को लाइक कीजेगा चैनल पर नहीं है तो ऐसी और वीडियो के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिएजएगा विदाउट वेस्टिंग अने टाइम यहां से हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैं आपको पुरानी गैलरी आपकी चेक करवा देता हूं कि आपको वह कैसी देखने को मिलती है आप यहां पर देखो कि जैसे आप इसे ओपन करते हो तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलता है यानि यह जो deleted items का icon देखने को मिलते है वो यहां पर fade सी looking में देखने को मिलते जो कि आप च्यक कर सकते हो अभी यहां पर बात करते हैं न्यू अपडेट मैं आपको कैसा मिलता है यहां पर एसका वर्जन आप च्यक्क पर सकते हैं यह जो old अपडेट आपको см यानि आपकी डिवाइसी में जो भी चल रहे है तो आप देखो कि यहाँ पर मैं आपको वर्दन चेक कर वादेता हूं तो इसका वर्दन आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको 3.5.7.7 ग्लोबल वर्दन देखने को मिल जाता है तो अभी जो इसका अपडेट निकल के यह वह लुए आपको चेक करवा देता हूँ इसका लिंग आपको डिस्क्रिप्शनमार मिल जाएगा अधर्वाइस आप सीधा टेलीग्राम चैनल पे जाके भी इसे डाउनलोड कर सकते हो क्यों कि क्या बढ़ आपको क्या करना है यहां पर इस प्लिक करके इसे यहां से अफ्डेट क लेना है तो आप यहां पे चेक कर सकते हैं कोई भी रिस्क भी आपको देखने को नहीं मिलता है तो अपडेट होने के बाद अब आप यहां पे देखो कि जब आप अपनी गैलरी को ओपन करोगे तो आपको यहां पे सबसे पहले तो उपर आपको ऐसे बड़ा सा फोटो लिख देखने को मिलते वह भी चैक कर सकते हैं डांत कलर में आपको देखने को मिलता पिछले अपड़ेट में यह एक ऑनीध कलर में था और आप देखो अभी आपको Chinese language में देखने को मिलेगा, क्योंकि यह जो APK अभी वह Chinese वाला APK है, HyperOS से extract किया गया है, अभी यह इंडिया के लिए release नहीं किया गया है, तो आपको इस feature का क्या use देखने को मिलता है, जो भी आपकी वीडियो या photos होती है, वो जब भी आप record करते हो, तो उसकी ज location पर मेरको यहाँ पर यह शो कर रहा है, तो यह इस map का आपको use देखने को मिलता है, जो की काफी amazing आपको देखने को मिल जाता है, यह feature, और साथ में आप यहाँ पर check करोगे, जैसे आप कोई भी image को यहाँ पर click करके open करते हो, तो आपको यह जो नीचे वाले toggles देखने को म पर आपको आपको आप clicks करते हो, जो की काफी amazing आपको आपको उसका यहाँ क्लिक करके share कर सकते हो, यही डेका अफ़िट आपको काफी स्मूथ देखने को मिलते है कोई भी लाग या ETF आपको देखने को नहीं मिलेंगा बिना हैंगिंग के दो जैसे कि Wheelemi होगो डेखने को मिलगा जाएगा गैजी का अपडेट है और आपको इसमें और भी फीचर ज़या फीचर से थे बट मेरे डिवाइस में ये feature working नहीं है, आपको पता ही होगा कि Xiaomi के काफी साथ जो top highlighted features हैं, वो किसी limited devices में या selected devices में वर्क करते हैं, पहले पहले तो चाइना में आते हैं, और अगर इंडिया में आते हैं, तो यहाँ पर ये feature मेरे device में वर्क नहीं कर रहे हैं, बट आपको इस update के साथ वो देखने को मिल जाते हैं, hopefully आपको HyperOS का जब update देखने को मिलेगा, तो शायद आपको हो सकता है ये feature हर device में देखने को मिल जाए, बट मेरे को नहीं लगता कि ये feature आपको देखने को मिलेगा, ये कुछ gallery का update आपको देखने को मिलता है, काफी smooth है, अगर आप try करन है, बस आपको यहाँ पर Chinese language देखने को मिलती है, बाकि आपको ये perfectly working करता हो, आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि आप चेक कर सकते हो, इसमें ये video detect कर लिए, कौन सी location पर ये शूट की गई है, तो काफी amazing आपको ये feature देखने को मिल जाता है, और इसका जो मैं आपको वर version 3.6.0.8 में updated हुआ है, तो काफी amazing आपको देखने को मिलते है, ट्राइक करना चाहते हो, ट्राइक कर सकते हो, तो ये आपको कुछ वीडियो थी, मिलते है नेक्स्ट वीडियो में, thanks for watching.